ओम शान्तिम हम सर्व सक्तिवान बाप की संतान हैं सर्व सक्तिवान के बच्चों का शक्ति हीन होना क्या अच्छा लगता है? वास्तों में हम भी बहुत सक्तिशाली हैं मास्टर सर्व सक्तिवान है परमात्म सक्तियां हमारे पास है हमारे संकल्पों में ही बहुत ताकत होती है परन्तु हम स्वचिंतन में नहीं रहते तो माया हमें परिशान करती है एक सुन्दर चीज के चिंतन में अपने को व्यस्त करें आथो सक्तियों का चिंतन और भी बहुत सारी सक्तियां है उनका चिंतन उसमें विजी रहेंगे तो माया हमें विजी नहीं करेगी हम चिंतन में विजी नहीं रहते तो माया हमें विजी कर देती है चिंतन इस तरह करें मैं मास्तर सर्व सक्तिवान हूँ और सर्व सक्तिवान बापने मुझे अपनी सारी सक्तियां दे दी है मेरे पास सहन सक्ति है सहन करना कौन से बड़ी बात है परमात्न सहन सक्ति मुझे मिली हुई है मैं हर परिष्थिती को अपमान को दूसरों के कटू विभार को सहज ही सहन कर सक्ति हूँ मेरे पास समानी की शक्ति मिली है संसार में मैं जो भी देखूँ मैं उसको अपने अंदर समा सकता हूँ, मुझे उसके बार बार बाहर वर्णन करने की आवश्य सकता नहीं, जान को स्वयम में समाने की शक्ती भी मेरे पास है, सभी अच्छी बातों को समाने की शक्ती मेरे पास है, मैं सारी मुल्ली को समा सकती हूँ, मेरे पास विस्तार को संखीन करने की शक्ती है, चाहे मेरे मन में व्यर्थ का विस्तार चल रहा हो, मैं सेकिन में उसको फुलिस्टोप लगा सकता हूँ, ये शक्ती मेरे पास है, और छोटे को बड़ा करने की, यानि चिंतन करने की शक्ती कोई भी मेरे पास है, मन का अर्थ ही है, मनन करना, जहां मन है, वहां मनन शक्ती है, मेरे पास ये शक्ती है, मैं बहुत अच्छी तब है, मनन कर सकती हूँ, तन्तु जदी मैं व्यर्थ में, व्यर्थ के मनन चिंतन में व्यस्त रहूंगा, तो स्रेष्ट संकल्पों का मनन नही मेरे पास परखने की शक्ती है कोई भी मनुस मेरे पास आएगा बुरी भावनाएं से आएगा बुरे द्रश्टी कौन से आएगा उसके मन में धोका देने का संकल्प होगा मैं तुरंत उसको परख लूँगा मेरे निरने भी परफेक्ट हैं मुझे परमात्मा से संबोन और सुन्दर परफेक्ट राइट निरने करने की शक्ती प्राप्ट है मेरा कोई भी निरने गलत होगा ही नहीं क्योंकि जो सोल कॉंसियस रहते हैं उनके निरने सदैव कल्यानकारी और परफेक्ट होते हैं मेरे पास ज्यान की शक्ती है, मेरे पास प्रेम की शक्ती है, मेरे पास सेवाओं का बल है, बहुत शक्ती मुझे मिली है, इस तरह स्वयम को स्रेश चिंतन में रखें। तो व्याद सोते ही समाथ होगा, और जिन इन सक्तियों का हम चिंतन करेंगे, जिनको हम सुईकार करेंगे, कि ये हमारे पास हैं, वो सक्ती रद्धी को पाती रहेगी, ये सुक्सम रहस्य हमें याद रखना चाहिए, कि वो हमारी सक्तियां हमारे अंदर, हमारे अंतर मन में या बार बार जगाने से किसी की शक्तियां जगती हैं। जग जाती है। तो आज सारा दिन, हम ये बहुत अच्छा चिंतन करेंगे, मेरे पास सारी शक्तियां हैं, इनी सब्दों का परियोग करेंगे, मेरे पास सहन शक्ती है, मेरे पास समाने की शक्ती है, मेरे पास परखने की शक्ती है, मेरे पास विष्कार को संखेन करने की शक्ती है, मैं हूं मास्तर सर्व शक्तिवान और मेरे अंग अंग से शक्तियों की लाल किरने जहूं और फैल रही है तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम श्यंति